Hello friends, welcome back to my channel and today's pickup card question is yes and no. So आज मैं आपको yes and no में आंसर दूंगी आपके सारे क्वेश्चंस का जो आपसे रिलेटेड है कि जिसमें आप इस टाइम पर ऐसा फील कर रहे हैं कि आपको उसके लिए वो चीज़ करनी चाहिए या नहीं, क्या आपके रिलेशनशिप में आपके पार्टनर लॉयल हैं या नहीं। So in this way tarot की गाइडेंस लेंगे हम। येस एंड नो में आपसे रिलेटेड जितनी आपकी लाइफ के क्वेश्चंस हैं उनको मैं आज कवर करूँगी। ओके, सो रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, if you are watching this video first time, आप मेरे चैनल पर नए हैं सो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके साथ साथ अगर आप Personal Reading में इंटरेस्टेड हैं, आप मुझसे Personal Reading लेना चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा जीमेल आईडी स्क्रीन पे अवेलेबल है और मेरा Instagram आईडी भी स्क्रीन पे अवेलेबल है, आप मुझे डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हैं। Okay, so now with good hope and positive energy we will start our reading. आपके मन में जो भी क्वेश्चन आएगा related to your love life, related to your marriage, related to your career और एनी इशू, जिसके लिए आप अपने मन में सोचेंगे, मैं यहाँ पर येस एंड नो कार्ड आपको बताऊंगी। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपके लिए क्वेश्चन पुट कर रही हूँ। जो भी मेरे व्यूअर्स हैं जो इस क्वेश्चन को लेके इस टाइम पर क्यूरियस हैं, वो जानना चाहते हैं क्या उनके पार्टनर लॉयल हैं, येस और नो। सो मैं यहाँ पे आपको आंसर देने वाली हूँ with the tarot yes and no card. All right, so just think about your partner and write in the comment section. You can write like God, soul, और आप जिस भी गॉड को मानते हैं उनका नाम लिख सकते हैं। इससे आपकी जो एनर्जी है, इससे आपकी जो विशेज़ हैं वो चैनलाइज होंगी और, और गॉड तक पहुंचेंगी। सो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आपके पार्टनर लॉयल हैं आपके लिए या नहीं। All right, wow, I think this card से मैं आपको बोलना चाहती हूँ कि मुझे ऐसी फीलिंग है कि आपके रिलेशनशिप में मेरे व्यूअर्स आप जो देख रहे हैं उन आपके रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं पर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम चल रही है, किसी टाइप का स्पेस मेंटेन हो गया है या फाइट हो गई है या कहीं ना कहीं दूर हो गए हैं, दूरी बन गई है। ऑल राइट, और वही रीज़न है कि आपको ऐसे डाउट क्रिएट हो रहे हैं। ठीक है, so as per this card मैं आपको बोलूँगी कि yes, he is loyal, she is loyal, but उनको स्पेस चाहिए। सो उन्होंने स्पेस ले लिया है। ठीक है, so this is the time, this is the thing जिसके अंदर आपके रिलेशनशिप में ब्रेक आ गया है। Okay, so this is a card जो आपको बता रहा है कि आपके रिलेशनशिप में एक ब्रेक टाइम चल रहा है। This is a pause and again things will be fine, again things will be good. So आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा। ओके, सो So the other question is related to the marriage. अगर आपकी इस ईयर MRRIAGE होगी या नहीं, हम देखते हैं टैरो आपको यस बताता है या नो, ठीक है। So all right devil dear, as per this card मुझे ऐसा लगता है बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी है, बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस हैं, बहुत सारे इश्यूज आ रहे हैं आपकी लाइफ में MRRIAGE को लेके, ठीक है। सो जो भी मेरे व्यूअर्स MRRIAGE के लिए क्वेश्चन लेके अपने मन में सोच रहे थे, उनके लिए ये कार्ड कह रहा है कि नो, इस ईयर के अंदर आपको अपनी ये नेगेटिव एनर्जी को रिमूव करना होगा, हीलिंग कराना होगा, ठीक है, हील करना होगा अपने आप को। ये नेगेटिव एनर्जी जब जाएगी देन आपकी MRRIAGE के चांसेस बढ़ जाएंगे और आपकी MRRIAGE होने की बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हो जाएंगी। You will get, you will receive a good align and a good partner in your life, okay, only when the negative energy will go from your, लेकिन जब आपकी नेगेटिव एनर्जी रिमूव होगी, okay. So this was the card for the MRRIAGE इस ईयर में। Now I will take the question regarding the career. So अगर आपके मन में ऐसा फीलिंग है, आपके मन में है कि क्या आपकी गवर्नमेंट जॉब लगेगी या नहीं, ठीक है। सो दिस इज़ की येस कार्ड और नो कार्ड, आपकी गवर्नमेंट जॉब लगेगी या नहीं लगेगी इस ईयर, ठीक है। जो भी इस टाइम प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो भी प्लानिंग कर रहे हैं, उनके लिए देखते हैं क्या कार्ड आता है। All right, so dear, this is the card for you. This means कि जॉब लगेगी, डेफिनेटली लगेगी, लेकिन उसके अंदर आपको अपनी तरफ से काफ़ी पॉजिटिविटी रखनी है। दिस मीन्स अपनी तरफ से प्रिपरेशन रखनी है। टोटली गवर्नमेंट जॉब के ऊपर डिपेंडेंसी रखकर अगर आप अपनी हैप्पीनेस को दूर रख रहे हैं अपने आप से कि जब जो गवर्नमेंट जॉब लगेगी जब ही मैं कुछ स्टार्ट करूँगी, जब ही मैं कुछ स्टार्ट करूँगा, so this is card is saying no, you need to start your life, you need to live your life, okay. So आपके लिए गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, हैप्पीनेस इज़ देयर। अगर आप अभी तक सैड हैं इसी रीज़न की वजह से कि आपकी जॉब नहीं लग रही है, so this is a yes card, आपकी गवर्नमेंट जॉब ज़रूर लगेगी, okay. Now I will take the question as ये सारे क्वेश्चन जो मेरे को पूछे जाते हैं और मुझको रिक्वेस्ट की जाती है, so that's why I am covering all this question in this reading. अगर आप इस ईयर प्रेग्नेंट होना चाहते हैं, अगर आप मदर बनना चाहते हैं, सो आप आपके लिए देखते हैं कि क्या कार्ड है। वाह, knight of pentacles dear, so this is the card जो आपको बता रहा है कि यहाँ पर जितने मेरी फ्रेंड्स और व्यूअर्स जो मदर बनना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव कार्ड है। Okay, things will be like this, things will be going in a good way. Okay, so आपकी लाइफ में बहुत जल्दी बहुत जल्दी गुड न्यूज़ आने वाली है। This is the card which is saying कि आपकी लाइफ में बहुत कुछ अच्छा होने वाला है, गुड न्यूज़ आने वाली है। और अगर आप प्रेगनेंसी के लिए वेट कर रहे थे, आप मदर बनना चाहते हैं, वो बहुत लंबे टाइम से मुझे लग रहा है कि वेट कर रहे हैं, सो Now the good news about to come. Okay, so this year will be very good for you. Now I will take the question regarding the legals. जैसे मेरे पास बहुत ज़्यादा व्यूअर्स पूछते हैं और मेरे पास रिक्वेस्ट आती हैं कि जो उनका लीगल कुछ भी इशू चल रहा है, क्या वो इस ईयर में फिनिश अप होगा, ठीक है, इस ईयर में उसमें क्या चीज़ हो सकती है। सो वाह, दिस इज़ अ कार्ड जिनको भी इशू है, जिनका भी लीगल इशू चल रहा है, वो डाइवोर्स चल रहा है या वो कोई केस चल रहा है या फिर वो something anything related to legals, वो कोई कोर्ट में केस चल रहा हो या फिर उनकी लैंड या फिर किसी चीज़ को लेके जो भी उनके ऊपर अगर किसी तरीके का लीगल इशू है, पेपर डॉक्यूमेंट फॉर्मेलिटीज़ में उनको इशू आ रहा है, so this card is saying you need to watch out, you need to think again, आपने क्या क्या फॉर्मेलिटीज़ पूरी करी हैं। Okay, this is the card जो आपको बता रहा है कि यस, आपके पास बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि everything will be in your favour, ठीक है, आपकी फेवर में होगा, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा आपको पॉजिटिव भी होना पड़ेगा। आई थिंक आप बहुत ज़्यादा वरी हैं, बहुत ही ज़्यादा वरी हैं। सो वरीनेस में आप ये मत भूलिए कि आपके पास भी चीज़ें हैं, आपके पास भी पॉसिबिलिटीज़ हैं। अगर और लोगों के फेवर में चीज़ें हो रही हैं तो ऐसा नहीं है, आपके फेवर में भी बहुत सारी चीज़ें होंगी। Okay, so this is a card which is saying कि लीगल में आपके लिए येस कार्ड है, लीगल इशू फिनिश अप होगा। Now I will take the another question जो मेरे पास रिक्वेस्ट आई है, वो है कि क्या उनकी लाइफ में उनके पार्टनर से MRRIAGE होगी, ठीक है, क्या उनकी लाइफ में उनकी पार्टनर से ही MRRIAGE होगी जिनसे वो चाहते हैं। सो देख लेते हैं क्या कार्ड कहता है, और आप कमेंट सेक्शन में अपने विश, अपना नाम या फिर अपने गॉड जिनको आप बिलीव करते हैं वो लिख सकते हैं, उनका नाम लिख सकते हैं, ऐसे आपके लिए विश पूरी होगी। वाह, yes, this is a yes card. अगर आप इस टाइम अपना पार्टनर के बारे में सोच रहे हैं, आप विश कर रहे हैं, आप चाहते हैं कि उनसे आपकी MRRIAGE हो, so this is the yes card. King of wands is saying to you कि यस, आपकी MRRIAGE उनसे होगी। उसके लिए आपकी एनर्जी जो है फायर साइन आया है, बहुत ही ज़्यादा पैशनेट एनर्जी है, आप दोनों एक दूसरे के लिए काफ़ी कंपैटिबल हैं और ट्रू है आपका लव। सो येस कार्ड है कि आपकी उनसे MRRIAGE होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। Okay, so I think now you are feeling so relax और आप खुश होंगे इस चीज़ को लेके। Now I will pick another card for the question related to the education, ठीक है, question related to the education. So those who want to go abroad, या फिर वो अब्रॉड में एजुकेशन को परस्यू करें या फिर उनको इंडिया से ही स्टार्टअप करना चाहिए।
Wow, as per the knight of cup dear, I want to tell you, आपको अब्रॉड जाना चाहिए, ठीक है। आपको बॉर्डर क्रॉस करना चाहिए, आपको ओवरसी के लिए प्लान करना चाहिए। All of those who want to pursue their career in abroad, उनके लिए येस कार्ड है, उनको डेफिनेटली बॉर्डर क्रॉस करना चाहिए, ठीक है। Then only you will get the satisfaction and the desirable job and working experience. All right, so अब तक तो बहुत ही ज़्यादा मुझे अच्छे कार्ड्स लग रहे हैं। आई थिंक आप सब बहुत फॉर्चुनेट हैं, ब्लेस्ड हैं, ऑलरेडी गॉड आपको ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। Now I will take the card regarding the career. क्या उनको अभी जो CAREER है वो सूट कर रहा है या उनको चेंज करना चाहिए, ठीक है। All my viewers who have the issue regarding their career कि they are not happy with their career, so उनको क्या करना चाहिए, ठीक है। सो उनको अपनी लाइफ में वापस से चेंज करना चाहिए CAREER को या नहीं। Amazing, this is a yes card. This is saying कि आपको अपने CAREER में चेंजेस लाने चाहिए, ठीक है। This is a card which is saying कि yes you need to change, आपको कुछ ना कुछ चेंज करना होगा। वो CAREER चेंज हो गया या फिर अप्रोच चेंज हो गई या फिर उसको करने का एक तरीका चेंज हो गया या लोकेशन चेंज हो गई, something something you need to change something. This is the yes card for this thing कि आपको अपने CAREER में जैसे आप कुछ चेंजेस लाओगे, जैसे आप कुछ चीज़ों को आगे चेंज करोगे, सो आपकी लाइफ में भी चेंजेस आएँगे। और this is the card of sun, आपको सेलिब्रेशन के बहुत सारे रीजंस मिलेंगे। Okay, so this is also very nice. And now I will take the question regarding the marriage. So काफ़ी पर्सन हैं जिनको रीमैरिज के लिए इशू है और या वो डाइवोर्स्ड हैं। सो मेरे पास रिक्वेस्ट आती हैं रिगार्डिंग दिस कि क्या उनको रीमैरिज होगी उनकी, ठीक है। और ये जो डाइवोर्स है अगर क्या वो कंप्लीट हो जाएगा, उनको डाइवोर्स से आगे उनको लीगली सब कुछ अप्रूवल हो जाएगा और क्या वो रीमैरी कर सकते हैं और क्या उसके लिए येस कार्ड है कि उनके लिए कितनी अच्छी मैसेज हैं गॉड की तरफ से कि इस ईयर में उनके लिए क्या चीज़ है। Wow, this is the card for the marriage. See, this is the card for the celebration. So dear मेरे व्यूअर्स जिनको भी MARRIAGE को लेके इशू है और वो क्या चाहते हैं कि रीमैरिज करना और उनका कुछ लीगल इशू चल रहा है उसकी वजह से नहीं हो रही है, सॉर्ट ऑफ डाइवोर्स और एनीथिंग, सो रीमैरी इस ईयर में बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। येस कार्ड आया है और सेलिब्रेशन है, लीगल इशू भी आपके फेवर में होगा, ठीक है। सो जो लीगल इश्यूज़ हैं वो सब ख़त्म हो जाएँगे और MARRIAGE के लिए यस, येस कार्ड है। You can go, you can marry any person.
Now I will take regarding the person, अगर आपके रिलेशनशिप में है और आपका इस टाइम पर ब्रेकअप है या फिर कनेक्शन नहीं है, स्पेस मेंटेन हो गया है, बात नहीं कर रहे हैं एक दूसरे से, सो क्या आपका वापस से रियूनियन होगा, रिकॉन्सिलेशन होगा? दिस इज़ द क्वेश्चन जो मेरे पास रिक्वेस्ट आती हैं, तो उनके लिए देखते हैं यस कार्ड है क्या नहीं, क्या उनके पार्टनर से उनका वापस से कॉन्टैक्ट होगा, क्या वापस से वो रिलेशनशिप में आएंगे, ठीक है। Wow, I am feeling so blessed by telling everything, क्योंकि कार्ड्स बहुत ज़्यादा अच्छे आ रहे हैं। मुझे लगता है आप सबकी एनर्जी बहुत पॉजिटिव है। Dear, as per the world मैं बोलना चाहती हूँ एवरी वन टू एवरी वन जो इस टाइम पर बहुत पेन में है, वो रिलेशनशिप में ये सोच रहे हैं कि उनका लाइफ में शायद रिलेशनशिप अब ख़त्म हो गया है, अब वो कभी कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। सो उनके लिए कार्ड है कि नहीं, दिस इज़ द वर्ल्ड, आपको वर्ल्ड वापस मिलेगा अपना, ठीक है। सो वापस से आपका कांटेक्ट होगा, वापस से रिकनेक्शन होगा, रिकॉन्सिलेशन होगा, ठीक है। So everything will be nice again, wheel is rotating, ठीक है, वापस से चीज़ें होंगी आपके फेवर में होंगी। Okay, so it's a very big yes card. Okay, so now dear, so friends, I hope आपको अपने क्वेश्चंस के आंसर मिले होंगे। सो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपनी ब्लेसिंग्स मुझे दीजिए। This are kind of a gratitude from your side, उससे मुझे बहुत खुशी होगी। And I wish for a better future, a better life for you. If you are interested in personal reading, so please you can contact me on my Instagram ID और ऑन अ जीमेल आईडी, ठीक है। आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, आप मुझे मेल के थ्रू भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। So again I will meet you with another guidance, with another question. So till then, take care, bye.